हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों स्वागत है sharma reasoning classes के अंदर। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं, कल हमने एक वीडियो में डिस्कस किया था मैथ की वीडियो में कि किसी संख्या को काटते कैसे हैं। तो वहाँ पे हमने दो से लेके पाँच तक संख्याएँ डिस्कस कर ली थी। आज हम लोग उसी वीडियो का पार्ट टू डिस्कस करेंगे दोस्तों, ठीक है। आज मैं आपको दस संख्याओं तक आपको काटने का तरीका बताऊंगा। आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। उस वीडियो को देखने के बाद आपका बिल्कुल भी डाउट नहीं रहेगा दोस्तों, ठीक है। आपको फिर देखने के बाद ही पता लगेगा कि संख्या किससे कटेगी, ठीक है। इस वीडियो में आप ऐसी ट्रिक जान लोगे कि आप फटाफट से बता दोगे कि ये संख्या उससे कट सकती है, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज हम डिस्कस करेंगे किसी संख्या को कैसे काटते हैं पार्ट टू। तो बिल्कुल भी स्किप ना करें वीडियो को। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों कल वाला थोड़ा सा मैं आपको रिवाइंड करा देता हूं। कल हमने डिस्कस किया था कि संख्या कैसे कटती है, दो से कटने वाली संख्याओं की पहचान क्या है, तीन से कटने वाली संख्याओं की पहचान क्या है, चार से कटने वाली संख्याओं की पहचान क्या है और पाँच से कटने वाली संख्याओं की पहचान क्या है। थोड़ा सा मैं एक बार बैकअप फ्लैश में लेके चलता हूं आपको। दो से वो संख्याएं कटती है दोस्तों जिसमें दो, चार, छः, आठ या जीरो आता है, ठीक है ना। जैसे कि मैंने कहा कि दो सौ अड़सठ, तो लास्ट संख्या देखो आठ आ गई ना, तो ये दो से कटेगी। मैंने कहा दो सौ साठ, तो लास्ट वाली संख्या जीरो आ गई, तो भी ये दो से कटेगी। तो याद रखिए जिसमें लास्ट वाली संख्या दो, चार, छः, आठ, जीरो ये आ जाए वो दो से कट जाती है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद हमने बात की थी तीन से कटने वाली संख्याएं। तीन से कटने वाली संख्याओं का मैंने क्या बताया था कि संख्याओं का आप योग करके देख लो। संख्याओं का योग, संख्याओं का योग कैसे दोस्तों, मान लो दिया हुआ है एक सौ तेईस, तो आप इसका योग करके देख लो, प्लस करके देख लो, एक और तीन और दो पाँच, पाँच और एक छः, तो कितना आया आंसर, छः आया, ठीक है ना। तो यानी कि अगर यदि योग करने पर वो तीन से कटता है तो वो संख्या भी तीन से कटेगी। अब देख लो आप एक सौ तेईस को तीन से काट के देख लो, तो तीन एकम तीन, तीन चौके बारह और चार तीन एकम तीन, तो इकतालीस दिया है, एक सौ तेईस होते हैं। तो ये कितने पे कटी दोस्तों, इकतालीस पे कटी है ना। तो जाहिर सी बात है दोस्तों कि जैसे दे रखा है ना एक सौ तेईस दिया है, उसके बीच में सम कर लो उनका, यानी कि उनको जोड़ लो, उनका धन कर लो। उसके बाद इनको जोड़ लो, एक और दो तीन, तीन और तीन छः, तो आंसर कितना है दोस्तों छः। अब देखो छः क्या तीन से कटता है? बिल्कुल कटता है जी, छः तो तीन से कटता है, तो जाहिर सी बात है एक सौ तेईस भी क्या है, तीन से कटेगा, ठीक है। उसके बाद हमने बात की थी चार से कटने वाली। चार से कटने वाली का मैंने कहा था कि लास्ट की दो संख्याओं का, लास्ट दो संख्याओं का योग निकाल लो। अगर यदि वो संख्याएं जो है वो लास्ट से कटती है, अगर लास्ट वाली दो संख्याएं चार से कटती है तो सभी कटेंगी। मैंने कहा था जैसे चार सौ छप्पन, तो ये दो संख्याएं देखो लास्ट वाली छप्पन है, तो क्या ये दो चार से कटती हैं?
बिल्कुल कटती है, चौदह चौके छप्पन होता है, तो चार सौ छप्पन भी क्या है दोस्तों, चार से कटेगा, ठीक है। काट के देख लो आप चाहे, चार सौ छप्पन चार से कटने का मतलब क्या है कि उस पर चार का पूरा पूरा भाग चला जाता है, ठीक है। दोस्तों मैं थोड़ा सा फास्ट इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि ये टॉपिक हम कल डिस्कस कर चुके हैं। आज तो वो जो लोग नए हैं उनके लिए मैं आपको एक बार थोड़ा सा फ्लैशबैक करा रहा हूँ, ठीक है। जो नए हैं वो समझ लेंगे और जो पुराने हैं उनका थोड़ा सा रिकवर हो जाएगा, ठीक है। बाकी आप वीडियो देख सकते हो, मैथ की वीडियो भी हाल ही में जो अपलोड हुई है उसमें आप देख सकते हो। इसको हमने बिल्कुल बारीकी से किया है, बिल्कुल आराम से किया है, ठीक है। अब आप करके देखो, चार एकम चार, ऊपर से पाँच उतारा तो चार एकम चार, शेषफल बचा एक, ऊपर से छः उतारा तो चार चौके सोलह है, तो एक सौ चौदह पे जो दोस्तों चार सौ छप्पन जो है वो एक सौ चौदह पे कटता है, ठीक है ना। तो जाहिर सी बात है कि आपको क्या करना है, लास्ट की दो संख्याएं देखनी है। अगर यदि लास्ट की दो संख्याएं चार से कटती हैं, चार से विभाजित हैं, कटने का मतलब होता है दोस्तों कि उसमें चार का भाग पूरा पूरा जा रहा है, तो इसका मतलब क्या है दोस्तों, इसका मतलब ये है कि वो भी चार से कटेगी, ठीक है ना। मैंने कहा चार सौ बयालीस, देखो ये क्या चार से कटती है क्या, बताओ, नहीं कटती है, ठीक है ना, नहीं कटती है दोस्तों। तो ये क्या होगी, डिविजिबल नहीं होगी, चार से नहीं कटती है। मैंने कहा पाँच सौ अड़सठ कटती है गई है, बिल्कुल कटती है। देखो लास्ट वाली संख्या दो देख लो, अड़सठ, अड़सठ जो है चार से कटता है, ठीक है ना। अड़सठ जो है वो चार से क्या है दोस्तों, कटता है, ठीक है। सत्रह, सत्रह चौका अड़सठ, ठीक है, आगे बात समझ में। तो इसका मतलब क्या है, ये पाँच सौ अड़सठ भी कटेगा। अब बात करें पाँच से कटने वाली, तो अब मैंने कहा था पाँच का पहाड़ा पढ़ के देख लो, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच तीन पंद्रह, पाँच चौके बीस, पाँच पाँच पच्चीस, पाँच छः तीस। अब देखो दोस्तों यहाँ पे जरा ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे सारी सारी चीज़ पाँच जीरो पाँच जीरो चले, पाँच जीरो पाँच जीरो पाँच जीरो। तो जाहिर सी बात है जिस संख्या में पाँच को या जीरो इन दोनों में से कोई भी एक चीज़ हो, जिस संख्या के लास्ट में पाँच या जीरो इन दोनों में से कोई भी एक डिजिट हो दोस्तों, कोई भी एक संख्या हो, कोई भी एक नंबर हो, तो वो संख्या पाँच से कटती है, वो संख्या पाँच से कटती है। कटने का मतलब क्या है दोस्तों, वो संख्या पाँच से विभाजित होती है। क्या होती है दोस्तों, पाँच से विभाजित होती है। इतनी बात क्लियर हुई दोस्तों, इतनी बात समझ में आ गई, ठीक है। तो ये हमने पढ़ा था कल तक। आज अपने पढ़ेंगे छः से, सात से, आठ से, नौ से, कोमा दस से कटने वाली संख्याएं, ठीक है। उसके बाद आपका ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। चलिए अब हम डिस्कस करते हैं छः से कटने वाली संख्याएं, ठीक है दोस्तों। आपको बिल्कुल बोर्ड पे लिख के दिखाऊंगा आपको छः से कैसे कटती है। अब दोस्तों देखो यहाँ पे देखना व्हाइट बोर्ड पे छः से कटने वाली संख्याएं, छः से कौन सी कटती है, जो संख्या दो से भी कटे और तीन से भी कटे, क्योंकि दो तीन छः होता है ना, तो जो संख्या दो से भी कटे और तीन से भी कटे, इन दोनों से कटे दोस्तों, यानी कि दो से और तीन से जो कटे, तो जाहिर सी बात है वो छः से भी कटेगी। क्या दोस्तों, वो छः से भी कटेगी। आगे इतनी बात समझ में, कैसे, मैंने कहा अठारह, अठारह दो से भी कटता है, दो में अठारह, अठारह तीन से भी कटता है, तीन छः अठारह, तो जाहिर सी बात है अठारह जो है वो छः से भी कटेगा। कैसे? छः तीन है अठारह, कट रहा है ना। तो याद रखिए छः से वही संख्याएं कटेगी जो दो से भी कटती हैं और तीन से भी कटती हैं। मैंने कहा अट्ठाईस, ठीक है ना, मैंने कहा अट्ठाईस। अब अट्ठाईस जो है वो दो से तो कटता है, चौदह दूना अट्ठाईस है ना, लेकिन क्या तीन से कटता है? नहीं कटता है। तो आप देख लो वो छः से भी नहीं कटता है। अगर यदि इन दोनों में से किसी एक से भी कटे ना तो ही वो छः से कटना हो, ऐसा जरूरी नहीं है। जरूरी क्या है कि जब दोनों से कटे, यानी कि छः से वही कटेगा जो दो से भी कटे और तीन से भी कटे। ऐसा नहीं है कि तीन से कट रहा है लेकिन दो से नहीं कट रहा है तो भी दोस्तों इससे नहीं कटेगा, और ऐसा भी नहीं है कि दो से कट रहा है और इससे नहीं कट रहा है तो भी दोस्तों छः से नहीं कटेगा। यानी कि दो और तीन दोनों से कटना चाहिए। आगे बात समझ में दोस्तों। अब बताओ, मैंने लिखा एक सौ छप्पन, अब एक सौ छप्पन देखो दो से भी कट रहा है तीन से भी कट रहा है। कैसे? दो में दो का भाग देके देखो, दो सात चौदह, एक बचा सिलाई छः, दो आठ है सोलह, अठहत्तर रुपये कट रहा है। अब आप एक सौ छप्पन में तीन का भाग देके देखो, तीन पाँच पंद्रह, छः उतारा तीन दूनी छः, बावन पे कट रहा है। तो एक सौ छप्पन ऐसी संख्या है जो दो से भी कट रही है तीन से भी कट रही है, तो जाहिर सी बात है ये छः से भी कटेगी। कैसे? देखो छः दूनी बारह, तीन से बचा छिकों में कुछ छत्तीस, छब्बीस छिके एक सौ छप्पन होते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आगे बात समझ में, यानी कि सिंपल सी बात याद रखनी है, छः से वही कटेगी। मैं दोस्तों बार बार कह रहा हूं ताकि आप भूल ना जाओ, छः से वही कटेगी जो दो से और तीन से दोनों से कटती है। आगे बात समझ में, चलिए अगला देखते हैं। अगला कह रहा है सात से कटने वाली संख्या है, सात से कटने वाली। ये दोस्तों आपको समझना पड़ेगा बहुत अच्छे से दोस्तों, अगर ये आपने मिस कर देना ट्रिक तो आपका सारा काम गड़बड़ हो जाएगा। देखो सात से संख्याएं वो कटती हैं दोस्तों, उसका एक ट्रिक होती है। कैसे? जैसे मान लो लिखा हुआ है चौदह, तो चौदह है ना, तो एक काम करो दोस्तों, अलग कलर से आपको दिखा रहा हूँ, ये जो लास्ट डिजिट है ना उसको दो से गुणा कर दो और इसमें से माइनस कर दो। क्या कर दो? एक माइनस दो गुणा चार, एक माइनस दो गुणा चार, तो ये क्या बना? एक माइनस चार दूनी आठ हो गया। ठीक है, तो एक माइनस आठ यानी कि माइनस का सात बना। अब माइनस का सात दोस्तों सात से कटता है ना, तब ये संख्या सात से कटेगी। ठीक है ना, देखो आपको हो सकता है थोड़ा सा मुश्किल लगे, लेकिन दोस्तों ध्यान से समझना कि लास्ट जो संख्या है उसको दो से गुणा कर दो और उसको पहली संख्या में से माइनस कर दो। फिर अगर यदि वो संख्या सात से विभाजित है, यानी कि फिर अगर उसके अंदर सात का भाग पूरा पूरा जाता है, तो इसका मतलब है वो सात से कटेगी। ठीक है, जैसे एक आप एक एग्जाम्पल ले लो, चार सौ इक्कीस है, मैंने क्या कहा था, लास्ट वाली संख्या उठाओ, इसको दो से गुणा करो, बाकी ऐसे ही रहने दो। तो बयालीस माइनस एक गुणा दो, तो बयालीस माइनस दो कितना होगा, चालीस। क्या चालीस सात से कटता है? नहीं कटता, तो जाहिर सी बात है चार सौ इक्कीस भी सात से नहीं कटेगा। ठीक है दोस्तों, तो याद रखिए कौन किससे कटता है, ये number system का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कौन किससे कटता है, तो सात तो किससे कटेगा दोस्तों, आप क्या करो कि पहली संख्या है उसमें से लास्ट वाली संख्या के साथ दो से गुणा करके कोई भी चीज़ आप माइनस करोगे, अगर यदि वो सात से कट रही है तो वो भी सात से कटेगा।
अब तो आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों, ठीक है ना, आई होप अब आपको समझ में आ गया होगा। चलो एक, एक और उठा लेते हैं आपकी तसल्ली के लिए। बयालीस सौ चौदह है तो क्या करेंगे, सिंपल सा है, ये चार, तो चार सौ इक्कीस माइनस दो गुणा चार। मैंने क्या कहा था कि शुरू वाली संख्याएं ऐसी की ऐसी लिख दो और लास्ट की जो संख्या है ना उसको दो से गुणा करके उसमें से माइनस कर दो, यानी कि घटा कर दो दोस्तों, ठीक है। तो ये हो गया चार सौ इक्कीस माइनस चार दूनी आठ, तो चार सौ इक्कीस में से आप जब आठ माइनस करोगे दोस्तों, चार सौ इक्कीस में जब आप आठ माइनस करोगे तो कितना बनेगा, चार सौ तेरह। अब क्या चार सौ तेरह सात से विभाजित है, क्या सात का भाग जाता है बताओ दोस्तों? नहीं जाता। तो ये क्या है, सात से विभाजित नहीं है, यानी कि ये बयालीस सौ चौदह भी सात से विभाजित नहीं है दोस्तों, ठीक है। आगे बात समझ में, कुछ नहीं करना है, ट्रिक याद रखो, ठीक है ना। ऐसे होता बयालीस सौ अठारह होता तो क्या करते, आठ को दो से गुणा करते, ये एज it is लिख देते, चार सौ इक्कीस माइनस दो गुणा आठ, तो ये क्या हो जाता, चार सौ इक्कीस माइनस आठ दूनी सोलह, और जब आप ये सोलह माइनस करते तो ये बनता चार सौ पाँच, और चार सौ पाँच में सात का भाग नहीं जाता है दोस्तों, तो जाहिर सी बात है बयालीस सौ अठारह में भी सात का भाग नहीं जाएगा, यानी कि सात से नहीं कटेगा। अब तो आपको समझ में आ गई होगी दोस्तों ट्रिक। अगला है आठ से कटने वाला। आठ से कटने वाला बिल्कुल सिंपल है दोस्तों, इसमें कोई वो दोहराए वाली बात नहीं है। आठ से कौन सा कटेगा, देखो ध्यान से देखना, आठ से वो कटता है दोस्तों जिसके लास्ट में तीन जीरो होती है, जिसके लास्ट में तीन जीरो होती है, या फिर जिसके लास्ट के तीन नंबर, लास्ट के तीन नंबर जो है वो आठ से कटते हैं। जैसे कि मैंने कहा कि दस हजार, अब देखो दस हजार लास्ट में कितनी जीरो है, तीन, तो ये आठ से कटेगा दोस्तों। मैंने कहा बीस हजार, लास्ट में कितनी जीरो है, तीन, तो मैंने कहा ये आठ से कटेगा। तो सिंपल सा है, देखो आठ से वो कटता है जिसकी तीन जीरो हो लास्ट में, या फिर जिसके तीन जो डिजिट है लास्ट वाले, यानी कि जैसे सोलह चार सौ अट्ठाईस, यानी कि ये जो डिजिट है ये आठ से कटने चाहिए, लास्ट वाले तीन जो नंबर है ना वो आठ से कटने चाहिए। अगर ये आठ से कट रहे हैं दोस्तों तो ये पूरा का पूरा जो है वो आठ से कटेगा, अदरवाइज आठ से नहीं कटेगा। आगे इतनी बात समझ में, तो याद रखो आठ की ट्रिक है तीन जीरो या फिर लास्ट के तीन डिजिट आठ वाले होने चाहिए, ठीक है। चलिए नौ, नौ से कटने वाले, नौ से कटने बिल्कुल सिंपल सा रूल है, जैसा तीन से कटता है ना वैसे नौ से कटता है। नौ से कौन से कटेंगे, आप संख्याओं का योग कर लो। तीन में भी हमने क्या किया था दोस्तों, संख्याओं का योग, और नौ से भी कौन कटेंगे, जो संख्याओं का योग करके देख लो। मैंने कहा एक प्लस दो प्लस छः, जैसे कि मैंने कहा एक सौ छब्बीस है, अब बताओ नौ से कटता है नहीं कटता, तो आप लिखोगे एक प्लस दो प्लस छः। अब देखो दोस्तों यहाँ से आपकी वो ट्रिक भी रिवाइज हुई, कौन सी, तीन वाली, कि तीन कैसे कटता है। तीन में भी अपने संख्याओं का योग करते हैं और नौ में भी अपने संख्याओं का योग करते हैं। तो करके देखो छः और दो आठ, आठ और एक नौ। अब क्या इनका योग कितना आया, नौ आया। ये क्या नौ, नौ से कटता है, बिल्कुल कटता है, नौ एकम नौ, तो जाहिर सी बात है एक सौ छब्बीस जो है वो भी नौ से कटेगा दोस्तों, एक सौ छब्बीस जो है वो भी नौ से कटेगा। आगे इतनी बात समझ में, मैंने कहा पाँच सौ बारह, तो आप अब बताओ नौ से कटता है नहीं कटता, तो क्या करोगे, सिंपल सा इसका जोड़ करके देख लोगे, पाँच और एक छः, छः और दो आठ, क्या आठ में नौ का भाग जाता है? नहीं जाता, तो ये नहीं कटता है। ठीक है दोस्तों, तो याद रखिए नौ से वही कटेगा जिसके संख्याओं का योग जो है, संख्याओं का जो योग है वो नौ से कटता है, जो नौ से कटता है। ठीक है दोस्तों, आगे इतनी बात समझ में। लास्ट देखते हैं आपने दस से कटने वाला दोस्तों, जाहिर सी बात है जिस संख्या में जीरो होगी ना वो दस से कटेगी दोस्तों। मैंने कहा बीस हजार दस से कट रही है, मैंने कहा चालीस हजार दस से कट रही है, मैंने कहा दस हजार पाँच सौ अस्सी ये भी दस से कटेगी क्योंकि इसमें लास्ट में जीरो आ गया। मैंने कहा बीस हजार चार सौ साठ ये भी बीस दस से कटेगी क्योंकि लास्ट में जीरो आ गया। ठीक है दोस्तों, तो याद रखो दस का सिंपल सा है, देखो दस का दस में जीरो आता है और एक आठ से कटने वाली में लास्ट में तीन जीरो आता है। दो ट्रिक तो ऐसे याद होगी। अब नौ और तीन की ट्रिक याद कर लो, नौ और तीन से वही कटते हैं जिनका योग जो है वो इनसे कटता हो। तीन में भी अपने संख्याओं का योग करते हैं, नौ में भी अपने संख्याओं का योग करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ऐसे अपने काटते हैं। आगे बात समझ में, उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी हुई वीडियो, क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे, अब आपके कोई कन्फ्यूजन नहीं रहेगा माइंड में। अगर फिर भी कोई क्वेरी है, डाउट है, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। बेटर प्रिपरेशन के लिए हमारा व्हाट्सएप ग्रुप का जो हैंडल है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है लिंक, आप वहाँ पे जाके व्हाट्सएप ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। For any query you can contact us, आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं अगर आपकी कोई क्वेरीज हैं। कॉन्टैक्ट भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। इसके अलावा दोस्तों डेली के डेली वीडियोस आ रही हैं, ठीक है, तो जो भाई बहन नए हैं चैनल पे वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लें ताकि आपके लिए प्रिपरेशन के लिए बेस्ट से बेस्ट वीडियोस आपको प्रोवाइड हो सकें। इसके अलावा दोस्तों दो प्लेलिस्ट भी है चैनल पर, वो भी आप देखते रहिएगा। ठीक है, तो कैसी लगी वीडियो, उम्मीद करता हूँ अच्छी लगी होगी। ठीक है, अच्छी लगी है तो लाइक कर दो और सभी लोगों तक शेयर कर दो। ठीक है, फुल शेयर कर दो इस वीडियो को। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, और प्यारा सा अपना कमेंट जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।